सभी पशुपालक भाइयों को गोविन्द नारायण पुरोहित का राम राम, नमस्कार। पशुपालक भाइयों, आप जो मेरे इस चैनल को लाइक कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, उसके लिए आपका धन्यवाद। और यदि आपने मेरे इस चैनल पशु प्रजनन समस्या एवं निवारण को यदि लाइक नहीं किया है तो उसे कृपया लाइक करें, शेयर करें तथा सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारे वीडियो मिलेंगे सबसे पहले। तो दोस्तों, आइए आज हम बात करते हैं दुधारू पशुओं की ब्याने के पश्चात देखभाल। अब आपका पशु ब्या गया है और आपको वो काफ़ी सारा दूध देने वाला है, तो उसकी क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए और उसकी क्या देखभाल करनी चाहिए। सबसे पहले यदि आपका पशु ब्या गया है, बछड़ा बाहर निकल गया है, तो बछड़े के नाक पर लगा जो म्यूकस है, लिसलिसा पदार्थ है, उसको साफ कर दें एवं उसका नाड़ा यदि नहीं टूटा है तो कैंची से काट कर और टिंचर आयोडीन लगा दें। ब्याने वाली गाय को बछड़े को चाटने दें तथा सर्दी के मौसम में यदि गाय उसे नहीं चाट रही है तो बछड़े को सुखाएं, एक साफ तौलिया लेके उसे सुखाएं ताकि उसके रक्त का संचार हो और फिर गाय के सामने रखें। यदि फिर भी नहीं चाटे तो थोड़ा गाय का स्राव बछड़े को लगाएं और फिर गाय जो है अपने उस बछड़े को चाटना शुरू कर देगी। देखिए, गाय जब बछड़े को चाटती है तो उसके रक्त का संचार होता है और उसमें एक जो है ताकत आ जाती है। ब्याने के तुरंत बाद पशु जो है उसको गेहूं का चापड़ एक से दो किलो, तेल ढाई सौ ग्राम तथा गुड़ आधा किलो देना ठीक रहता है, क्योंकि ब्याई हुई गाय जो है अधिक तो नहीं खाएगी, लेकिन क्योंकि उसे ऊर्जा की आवश्यकता होती है तो पशुपालक भाई ये चीज़ें उसको दे सकते हैं। ब्याए हुए पशु को गुनगुना पानी पिलाएं, खासतौर पर सर्दी के मौसम में ठंडा पानी नहीं पिलाएं। ब्याए हुए पशु का खीस पूरा नहीं निकालें तथा बछड़े को खीस आवश्यक रूप से पिलाएं। देखिए, अगर आप पूरा खीस एक साथ झाड़ कर निकाल देंगे तो उसे मिल्क फीवर नामक बीमारी होने की संभावना बढ़ जाएगी। तथा बछड़े को खीस पिलाना इसलिए आवश्यक है क्योंकि बछड़े को रोग निरोधक प्रतिरोधक क्षमता जो है वो इस खीस से ही प्राप्त होती है। ब्याए हुए पशु को समुचित मात्रा में आहार दें। प्रथम कुछ दिनों में बाजरे अथवा गेहूं का दलिया पकाकर और गुड़ मिलाकर खिलाना उचित रहता है। साथ ही आप उसमें थोड़ी मेथी मिला सकते हैं, अजवाइन मिला सकते हैं। ब्याए हुए पशुओं को अत्यधिक सर्दी एवं गर्मी से बचाएं। थनों में से दूध निकालते समय सभी थनों की कील निकालें एवं यदि उवाड़े में सूजन हो तो बर्फ या ठंडे पानी का सेक करें। उवाड़ा यदि सख्त हो अथवा गर्म हो तथा दूध में फिदड़की हो तो चिकित्सक से परामर्श करें। ब्याए हुए पशुओं का चाटा ब्याने के तीन से पाँच दिन बाद धीरे धीरे बढ़ाएं, आधा किलो 200 ग्राम से आधा किलो प्रतिदिन के हिसाब से। चाटे में बराबर मात्रा में खल, चूरी व चापड़, थोड़ा गुड़ तथा 40 ग्राम नमक मिलाकर देना चाहिए। ब्याए हुए पशु यदि ज़्यादा मात्रा में बदबूदार स्राव गिराता हो तो एवं उसकी भूख कम हो तो बच्चादानी में संक्रमण की संभावना होती है। ऐसे पशुओं को तुरंत तुरंत चिकित्सक को दिखाएं। आप देख रहे हैं कि इस चित्र में जो है पशु के पीछे से काफ़ी सारा स्राव हो रहा है और ये स्राव होने पे पशु जो है उसकी भूख कम हो जाती है। सामान्यतः गाभिन गाय तथा भैंस के ब्याने के चार से छः घंटे के अंदर जेर जो होती है वो स्वतः बाहर निकल आती है, परंतु अगर ब्याने के आठ से बारह घंटे बाद भी जेर नहीं निकलती है तो उस स्थिति को जेर का रुकना अथवा रिटेन्ड प्लेसेंटा कहा जाता है। तथा डेयरी पशुओं में जेर के अटकने पर पशु चिकित्सक से तुरंत संपर्क करना चाहिए व सलाह अनुसार काम करना चाहिए। पशु के ब्याने के कुछ दिन बाद यदि उसकी योनि में से जो स्राव होते हैं उसमें यदि बदबू आती हो तो तुरंत पशु चिकित्सक से संपर्क करें। ऐसा बच्चादानी में संक्रमण के कारण हो सकता है। पशु की भूख कम हो अथवा उसे बुखार हो तो भी चिकित्सक से संपर्क करना चाहिए। नवजात बछड़ा यदि दूध न पीता हो अथवा लेई न करता हो तो भी चिकित्सक से परामर्श लें। ब्याए हुए पशु की जेर को दूर ले जाकर गाड़ दें ताकि पशु उसे खा न ले। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर करें तथा पशु प्रजनन समस्याएं एवं निवारण चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।